नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है सभी का वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी एक बार फिर से सभी का हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं, चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो भी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करते चलें, शेयर भी कर दें अधिक से अधिक वीडियोस को अपने फ्रेंड्स में, अपने ग्रुप्स में, और पसंद आता है तो वीडियो को लाइक भी करें और दोस्तों बेल आइकॉन पर प्रेस जरूर करें जिससे कि नोटिफिकेशन आप लोगों को लेटेस्ट अपडेट का कंटिन्यू मिलता रहे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम दो पॉइंट पर चर्चा करेंगे। जैसा कि ये सर्वविदित है कि ओबीसी आरक्षण का मामला जो कि हाईकोर्ट में लंबित है और केंद्र सरकार ने, जैसा अभी हाल ही में पता चला है और सभी जगह ये वायरल भी है कि मोदी जी ने 27% आरक्षण दे दिया है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम में और 10% ईडब्ल्यूएस को भी दिया गया है। अब दोस्तों, इसी के साथ में मध्य प्रदेश में भी सरगर्मी तेज हो गई और यहाँ पर भी मांग की जा रही है कि 27% ही लागू किया जाए और इस प्रकार से जो होल्ड वाले अभ्यर्थी हैं उनको होल्ड पर न रख के परमानेंट नियुक्ति की दिशा में अग्रेषित किया जाए। अब दोस्तों, इसी के संबंध में एक और जानकारी है कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शासकीय व अशासकीय विद्यालयों के विद्यार्थियों के साथ एक वर्चुअल बैठक का आयोजन किया और उनकी समस्याओं को सुना। लेकिन दोस्तों, उनकी समस्याओं को तो सुना और उनके विचारों को भी जाना कि भविष्य में क्या बनेंगे, लेकिन भविष्य निर्माता तो केवल गुरु ही होता है। जब आप शिक्षकों को नियुक्ति ही नहीं दे रहे हैं तो फिर क्या बनेंगे, तो इस मीटिंग का कोई मतलब नहीं निकल जाता। तो दोस्तों, उसके संबंध में भी थोड़ी सी चर्चा हम करेंगे कि आखिर शिवराज सिंह जी ने क्या बातें कही, क्या उन्होंने कहानी सुनाई। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं उस पत्र की। देखिए दोस्तों, अखिल भारतीय लोधी लोधा लोध महासभा के द्वारा ये पत्र लिखा गया और आप डेट भी देख रहे हैं कि 31 जुलाई 2021 को ये पत्र लिखा गया है और ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी जी को संबोधित है, नई दिल्ली, भारत सरकार। इसमें विषय है कि अन्य पिछड़ा वर्ग को आबादी के अनुपात में शासन एवं प्रशासन में हिस्सेदारी सुनिश्चित करने तथा मध्य प्रदेश राज्य में ओबीसी को 27% आरक्षण प्रदान करने हेतु। अब दोस्तों, थोड़ा सा हम डिटेल में जाते हैं कि इसमें जनसंख्या की बात की गई है कि ओबीसी की आबादी 52.8% है तथा मध्य प्रदेश में 51% है। मध्य प्रदेश में ओबीसी को 1993 से 27% आरक्षण का लाभ दिया जाना था, लेकिन नहीं दिया गया। दिनांक 8 मार्च 2019 को मध्य प्रदेश की तत्कालीन सरकार ने माननीय उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में दायर प्रकरण क्रमांक में मध्य प्रदेश शासन को जारी नोटिस के परिपालन में 14% में वृद्धि कर 27% आरक्षण लागू किया गया। लेकिन वर्तमान सरकार यानी कि जो शिवराज सिंह चौहान जी की सरकार है, उसके द्वारा हाईकोर्ट में विचाराधीन प्रकरणों का हवाला देकर इसे लागू नहीं किया जा रहा है और न ही सरकार की आगे मंशा है कि वह इसे लागू करे, जिससे प्रदेश की इक्यावन प्रतिशत ओबीसी की आबादी अपने हक एवं अधिकारों से वंचित हो रही है। अतः इस पत्र के माध्यम से आगाह किया जाता है कि ओबीसी के अनुपात में शासन एवं प्रशासन में हिस्सेदारी सुनिश्चित करे तथा मध्य प्रदेश राज्य में ओबीसी को 1993 से 27 प्रतिशत आरक्षण का लाभ प्रदान करे, अन्यथा लोधी महासभा समस्त ओबीसी की जाति संगठनों सहित अन्य राज्यों में होने जा रहे चुनावों में भाजपा का विरोध करने का प्रस्ताव पारित करेगी। तो दोस्तों, ये बिल्कुल एक चुनौती भरा लेटर लिखा गया है प्रधानमंत्री जी से। आगे प्रधानमंत्री क्या निर्णय लेंगे ये तो समय आने पर पता चलेगा, लेकिन अब हम आ जाते हैं वर्चुअल मीटिंग में। तो दोस्तों देख सकते हैं आप कि वर्चुअल मीटिंग में जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान तो हैं ही, साथ में इंदर सिंह परमार जी शिक्षा मंत्री भी बैठे हुए हैं और भी सदस्य हैं। और ये दोस्तों वर्चुअल मीटिंग की जा रही है शासकीय और अशासकीय विद्यालयों के विद्यार्थियों से उनके भविष्य के बारे में कार्य योजना पूछी जा रही है कि भविष्य में आप क्या-क्या बनेंगे। साथ में ही मुख्यमंत्री जी ने उनको एक कहानी भी सुनाई जिसमें कि गुरु द्रोणाचार्य और जो एकलव्य थे उनके एक दक्षिणा पर आधारित जो कहानी है, आप सभी लोग जानते हैं कि किस प्रकार से गुरु द्रोणाचार्य जी ने उनका अंगूठा मांग लिया था और इससे सीख मिलती है कि आगे हमको प्रयास जरूर करना चाहिए, चाहे कितनी भी कठिन परिस्थिति क्यों ना आए। और भी कई सवाल उनसे पूछे गए, उनकी रुचि के बारे में, इंटरेस्ट के बारे में बात की गई। लेकिन दोस्तों यहाँ पर खास बात यह है कि ये जब तक शिक्षक नियुक्त नहीं होंगे और उत्कृष्ट शिक्षक जब तक विद्यालयों में नहीं आएंगे तो बच्चों में कहाँ से उत्कृष्टता आएगी और भविष्य में किस प्रकार से उनका निर्माण होगा, ये भी एक प्रश्न का विषय है। अब दोस्तों इसी के संबंध में कुछ इंपॉर्टेंट कमेंट्स भी किए गए, तो वो भी मैं आप लोगों को बता दूं कि हालांकि सभी जगह पर कमेंट्स किए जाते हैं, तो कुछ खास-खास कमेंट्स हैं जो कि ये चयनित शिक्षकों की नियुक्ति से संबंधित है, पदों की वृद्धि से संबंधित है, सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी आरक्षण से संबंधित है। तो दोस्तों देखें आप ये कुछ महत्वपूर्ण कमेंट्स। दोस्तों इस वर्चुअल मीटिंग में हर युवा जो कि चाहे शिक्षक भर्ती से संबंधित हो या ना हो, सभी ने अपनी अपनी तरफ से कमेंट्स किए हैं और इससे पता चलता है कि काफ़ी निराश हैं प्रशासनिक व्यवस्था से, शिवराज सरकार से। तो दोस्तों देख पा रहे हैं आपके एम पी टी ई टी ज्वाइनिंग करें, अतिथि शिक्षक भी आ गए हैं इसमें, उनका भी नियमितीकरण करवाया जाए, तेरह प्रतिशत ओबीसी कैंडिडेट को भी प्रोविजनल ज्वाइनिंग दी जाए, ऐसी बात यहाँ पर लिखी हुई है। और इस प्रकार से उन्होंने शुभकामनाएं दी हैं कई जगह भी। और एक और लिखा है कि मामा जी श्री आप हम अतिथि शिक्षकों के अनुभव और उम्र को देखते हुए हमें प्राथमिकता दें जिससे कि हम अपने परिवार का सहारा बन सकें। उसके बाद चयनित शिक्षक भी कहते हैं कि समय पर नियुक्ति प्रदान करें ताकि वह मध्य प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था में सुधार में अपनी भूमिका अदा कर सकें। उसके बाद में एक और कमेंट्स है कि मामा जी सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी रिजर्वेशन के आधार पर जल्दी भर्ती पूरी करो, सौ प्रतिशत पोस्ट पर ज्वाइनिंग करो। मामा जी शिक्षक भर्ती जल्दी करवाएं, तीन साल से परेशान हो रहे हैं, लटक रहे हैं, भटक रहे हैं, कोई हमें स्कूल में रखने को तैयार नहीं है। और इस प्रकार से दोस्तों कई तरह के जो है कमेंट्स यहाँ पर आप लोग ये देख पा रहे हैं। ये ओबीसी आरक्षण पर भी कमेंट्स हैं।
चयनित शिक्षकों की अपनी ज्वाइनिंग को लेकर के भी कमेंट्स हैं। साथ ही साथ में दोस्तों और भी कई समस्याएं अतिथि शिक्षकों की और जो भी ऐसा वर्ग है इस समय जो परेशान हो चुका है, जो निर्धन वर्ग है, वो भी कई योजनाओं से संबंधित यहाँ पर कमेंट्स कर रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार हम देख पा रहे हैं कि जो शासन प्रशासन व्यवस्था है वो केवल कागजों पर चल रही है और प्रत्येक वर्ग, चाहे वह युवा वर्ग हो, चाहे वह और जो जनता हो मध्य प्रदेश की, सभी लोग काफ़ी त्रस्त हैं, परेशान हैं। तो दोस्तों एक छोटी सी जानकारी थी कि किस प्रकार से वर्चुअल मीटिंग को यहाँ पर प्रदर्शित किया जा रहा है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।